एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। मैं विपुल मिश्रा एक बार फिर से आप सबके लिए Financial Accounting for BCom student chapter one introduction of accounting, जिसे आप लेखांकन का परिचय भी कहते हैं, इस चैप्टर के बारे में हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं। और साथ ही साथ Financial Accounting का ये नया सेशन जो कि आप लोग 2023 और 24 में पढ़ेंगे, इसको हम लोग आज से स्टार्ट करने वाले हैं। तो आज की क्लास में हम लोग चैप्टर वन के बारे में बात करेंगे और जिसका नाम क्या है आपका, Introduction of Accounting. जब भी भी आपके सामने Introduction of Accounting की बात आए तो भाई सीधी सी बात है, आप लोग Financial Accounting पढ़ रहे हो तो Financial Accounting का मतलब क्या होता है या Financial Accounting का जो बेस है ये क्या होता है, इसी चैप्टर में आपको क्या किया गया है, एक्सप्लेन किया गया है। देखो एक चीज़ जानो, जब आप ब्रांच की बात करते हो, जब आप किसकी बात करते हो, ब्रांच की बात करते हो, ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग की बात करते हो, तो ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग में आपने क्या-क्या देखा है? मेरे साथ एक बार ज़रा इस पॉइंट को लिखिएगा आप लोग, क्योंकि ये जो पॉइंट है यही पॉइंट आपके सेमेस्टर के फाइनेंशियल टॉपिक, सिर्फ सेमेस्टर के फाइनेंशियल टॉपिक को ही नहीं बल्कि आने वाले सेमेस्टर के सब्जेक्ट को भी थोड़ा सा क्या कर देगा, एक्सप्लेन कर देगा। ठीक है, देखो ज़रा ध्यान से, अगर किसी ने आपसे पूछा कि ज़रा बताइए मुझे कि ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग क्या होती है, तो आप लोगों ने इस ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग का जो टॉपिक है, अगर आप commerce स्टूडेंट हैं तो आपने इसको bcom में, अपने क्लास अलेवेंथ में पढ़ा होगा, जिसमें आपने पढ़ा था कि ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग में जो पहली ब्रांच होती है हमारी वो क्या होती है आपकी, Financial Accounting होती है। पहली क्या होती है हमारी, Financial Accounting होती है। दूसरी हमारी क्या होती है, cost accounting होती है। दूसरी क्या होती है भाई, cost accounting होती है। तीसरी आपकी क्या होती है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग होती है। ठीक है, तीसरी क्या है आपकी, मैनेजमेंट अकाउंटिंग होती है। फिर आगे एक होता है आपका टैक्स अकाउंटिंग, क्या होता है आपका टैक्स अकाउंटिंग। और फिर लास्ट है आपका क्या, social responsibility accounting, social responsibility accounting. देखो यहाँ पे मैंने, अच्छा एक और आपका है एच आर एम अकाउंटिंग। ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट अकाउंटिंग के नाम से जानते हैं। तो जब भी भी आप अकाउंटिंग की बात करते हो, चाहे वो आप किसी भी अकाउंटिंग की बात करो, फाइनेंशियल की बात करो, कॉस्ट की बात करो, मैनेजमेंट की बात करो, या टैक्स, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी या एचआरएम की बात करो, सब में एक चीज़ कॉमन है, ठीक है, सब में एक चीज़ कॉमन है और वो एक चीज़ क्या है, मेरे साथ लिखिएगा, वो क्या है आपका रिकॉर्डिंग, दूसरा क्या है आपका क्लासिफिकेशन, दूसरा आपका क्या है क्लासिफिकेशन, और तीसरा है आपका क्या समराइजेशन। तीसरा हमारा शब्द क्या है समराइजेशन। ये तीन चीज़ आपको पकड़ के चलनी है। पहला क्या है आपका रिकॉर्डिंग है, दूसरा क्या है आपका क्लासिफिकेशन है, और तीसरा आपका क्या है समराइजेशन है। तीसरा क्या है हमारा समराइजेशन है। तो ये तीन चीज़ अगर आपने पकड़ के रखा तो यकीन मानिए सिर्फ इस सेमेस्टर ही नहीं, आने वाले सेमेस्टर में, देखो अभी आप सेकंड सेमेस्टर में हो तो अभी आप क्या पढ़ रहे हो, finance account पढ़ रहे हो। जब आप अगले सेमेस्टर में जाओगे तो आप cost accounting पढ़ोगे, फिर अगले सेमेस्टर में जाओगे तो आप मैनेजमेंट अकाउंटिंग पढ़ोगे, फिर अगले में जाओगे तो tax accounting, social responsibility account, HRM accounting. तो जितनी भी आप अकाउंटिंग पढ़ोगे तो ये तीन चीज़ें आपको पकड़ के चलनी है। इसका सबसे बड़ा कारण ये है क्योंकि पहला क्या है अकाउंटिंग, सॉरी पहला क्या है रिकॉर्डिंग, दूसरा क्या है क्लासिफिकेशन, और तीसरा क्या है समराइजेशन। इसको हम वन बाय वन समझते हैं और ये जो हम आपको समझा रहे जा रहे हैं ये सिर्फ और सिर्फ आपको फाइनेंशियल बेस पर समझाएंगे, ठीक है, कॉस्ट बेस पे नहीं समझाएंगे, ना ही हम आपको मैनेजमेंट बेस पे समझाएंगे, लेकिन हाँ थोड़ा सा हम आपको ओवरव्यू दे देंगे आपके आने वाले सेमेस्टर के लिए, ताकि आपका जो अकाउंटिंग को लेकर नज़रिया है वो नज़रिया आपका पूरी तरीके से बदल जाए। क्लियर हो गया भैया? तो सबसे पहले आपको क्या देना है, अपना चैप्टर वन का नाम आपको लिखना है, और आपका चैप्टर वन क्या है, introduction of accounting. Chapter one क्या है आपका, इंट्रोडक्शन ऑफ अकाउंटिंग। देखिए ज़रा सभी लोग मेरे साथ, इंट्रोडक्शन ऑफ अकाउंटिंग। जब भी, भी आप इंट्रोडक्शन ऑफ अकाउंटिंग की बात करेंगे यानी चैप्टर वन की बात करेंगे तो देखिए आपको इस चैप्टर में ये जो मैंने पॉइंट लिखे हैं ये पॉइंट आप ये पॉइंट आपको क्या करने हैं, पढ़ने हैं। और बेसिकली एग्ज़ाम में इसी तरीके से क्वेश्चन भी आपके पुटअप किए जाएंगे। क्लियर हो गया? चलिए वन बाय वन हम सारे क्वेश्चन को एक, आपके लिए पढ़ देते हैं, आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा। सबसे पहले हमारा जो क्वेश्चन है वो क्या है आपका, व्हाट इज़ द अकाउंटिंग। दूसरा क्या है आपका, Feature ऑफ द अकाउंटिंग। यहाँ पे अकाउंटिंग बोल रहा है, अकाउंटिंग का मतलब है Financial Accounting, क्योंकि आप Financial Accounting पढ़ रहे हैं। तो सिर्फ अकाउंटिंग मत लिख लीजिएगा, आप ये लिख लीजिएगा कि what is the financial accounting या फिर Feature of the financial accounting.
देन उसके बाद अगला क्या है आपका, importance of the importance and objective of the accounting, जो कि हमको इस चैप्टर में पढ़ना है। फिर तीसरा हमें पढ़ना है meaning of the book keeping and feature of the book keeping. फिर उसके बाद हमें अगला पढ़ना है difference between the book keeping and the accounting. और फिर आपको पढ़ना है advantage and disadvantage of the accounting. और फिर देखिए जो चीज़ अभी अभी मैंने स्टार्टिंग में आपको अभी बताई दो मिनट पहले, जिसका नाम क्या है आपका ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग, ये देखिए यहाँ पे भी लिखा है। और कुछ मिसलेनियस टॉपिक हैं जिसे हम आपको क्लास के आखिरी में ही बताएंगे। सर वो मिसलेनियस टॉपिक्स क्या हैं बेटा, जब क्लास ख़त्म हो जाएगी, मतलब क्लास का जब आखिरी सेशन चलेगा, तब आप इस मिसलेनियस टॉपिक को देख लेंगे। खाली आप हेडिंग डाल लीजिएगा मिसलेनियस। तो ये वो चैप्टर हैं, ये वो, ये वो टॉपिक्स हैं जो कि आपको चैप्टर वन में क्या करने हैं, पढ़ने हैं। अब एग्ज़ाम में इसी तरीके से क्वेश्चन भी आता है। एग्ज़ाम में आपसे पूछेगा advantage and disadvantage of the accounting, या आपसे पूछ लेगा कि explain the objective of the accounting, या आपसे पूछ लेगा कि what is the accounting and explain the feature of the accounting. तो इसीलिए मैंने आपको क्वेश्चंस लिखा दिए हैं। अगर ये क्वेश्चंस आपको तैयार हो गए हैं तो आपका पेपर भी अच्छे से क्या हो जाएगा, तैयार हो जाएगा, नो डाउट। क्लियर हो गया? तो आप सब ने, हम उम्मीद करते हैं कि आप सबने इस क्वेश्चन को नोट कर लिया है, इस टॉपिक्स को सब लोगों ने क्या कर लिया है, नोट कर लिया। अब हमारा जो सबसे पहला टॉपिक क्या है वो है हमारा क्या कि व्हाट इज़ द अकाउंटिंग और फिर फीचर ऑफ द अकाउंटिंग। तो सबसे पहले व्हाट इज़ द अकाउंटिंग यानी अकाउंटिंग होता क्या है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो देखिए आपकी स्क्रीन पे एक छोटी सी डेफिनेशन आपको दी गई है, इस डेफिनेशन को ज़रा ध्यान से समझिएगा और इसी डेफिनेशन से आपका पूरा कॉन्सेप्ट फाइनेंशियल अकाउंटिंग को लेकर चेंज हो जाएगा। अक्सर जानते हो गलती ये क्या होती है, गलती ये होती है कि हम रटने का प्रयास करते हैं, हम समझने का प्रयास नहीं करते हैं। हम आपसे सिर्फ एक ही चीज़ कहेंगे कि आप पहले समझ लीजिए, आपको रटने की कोई भी आवश्यकता नहीं होगी, इस बात की मेरी गारंटी है। चलिए समझते हैं और इसके लिए हम आपको ले चलते हैं एक डेफिनेशन की तरफ से, एक डेफिनेशन की तरफ, और वो डेफिनेशन दी गई है किसका, ए आई सी पी ए के द्वारा, यानी the American Institute, the American Institute of the Certificate Public Accountant. इनके द्वारा एक डेफिनेशन दी गई है अकाउंटिंग को लेकर, और वो डेफिनेशन क्या दी गई है ये ज़रा पढ़ते हैं। इन्होंने लिखा है कि accounting is the art of recording. इन्होंने क्या बोला, accounting is the art of recording. फिर उन्होंने क्या बोला, क्लासीफाइंग एंड समराइजिंग। देखो अगर आपको याद हो तो अभी पाँच मिनट पहले मैंने ये तीन चीज़ें लिखी भी थी, तीन चीज़ें ये लिखी भी थी कॉमन ना, आर्ट ऑफ रिकॉर्डिंग, खाली आर्ट नहीं लिखा था लेकिन रिकॉर्डिंग, क्लासिफिकेशन और समराइजिंग का बात मैंने लिखा था। अब इसको हम समझते हैं कुछ देर के बाद, ठीक है। तो इन्होंने कहा, क्या बोला, American Institute of Certified Public Accountant ने क्या बोला कि accounting is the art of the recording, classification and summarising.
Summarising in the significant manner. देखो सिग्निफिकेंट का मतलब क्या होता है? सिग्निफिकेंट का मतलब होता है सही तरीका। मैनर का मतलब क्या होता है? तरीका ना। और सिग्निफिकेंट का मतलब क्या होता है? सही तरीका या उचित तरीका। And in terms of the money, transactions and event which are in the part at least financial character and interpreting the result thereof. आइए अब इसको हम समझते हैं। देखिए सबसे पहले हमें ये समझना है कि ये सर ये फाइनेंशियल कैरेक्टर क्या होता है। देखिए फाइनेंशियल कैरेक्टर का मतलब क्या होता है कि जब भी, भी आप कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं, जैसे सपोज करिए ये दो व्यक्ति हैं, ठीक है, ये कितने व्यक्ति हैं आपके? दो व्यक्ति हैं आपकी स्क्रीन पे देखो दो लोगों को मैंने बना दिया, एक का नाम एस है, एक का नाम क्या है? पी है, ठीक है। एस यानी सेलर, पी यानी आपका क्या? परचेजर। तो जब सेलर और परचेजर कोई ट्रांजैक्शन करेंगे, भाई ट्रांजैक्शन का मतलब क्या है? भाई सेलर का काम क्या है? सामान को बेचना। परचेजर का काम क्या है? सामान को खरीदना। अब यहाँ पर एक चीज़ देखिए, सेलर अपने सामान को दो तरीके से बेच सकता है, या तो वो अपने सामान को कैश में बेचेगा या तो अपने सामान को वो किसमें बेच सकता है? क्रेडिट में बेचेगा। क्या मैं सही कह रहा हूँ? ठीक उसी प्रकार जब आप परचेजर की बात करते हैं तो परचेजर भी अपने सामान को कैसे बेचेगा? या तो कैश में बेचेगा या तो वो किसमें बेचेगा? क्रेडिट में बेचेगा। क्या मैं सही कह रहा हूँ? सही कह रहा हूँ। तो इससे आप एक चीज़ का अनुमान और भी लगा सकते हैं कि अगर मान लीजिए आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि भैया ज़रा बताइए सेल कितने तरीके की होती है, सेल कितने तरीके की होती है, तो आप ये बड़े प्यार से कह सकते हैं कि सर हमारे लिए सेल दो तरीके की होती है, एक कैश सेल होती है और एक हमारे लिए क्या होती है? क्रेडिट सेल होती है। मैं सही कह रहा हूँ? ध्यान से सुनिएगा, ज़रा ध्यान से, बहुत ध्यान से सुनिएगा। मैंने क्या कहा कि भाई सेल कितने तरीके की होती है, तो आपने कहा सर दो तरीके की होती है, एक होती है कैश सेल और एक आपकी होती है क्या? क्रेडिट सेल। तो देखो एक तरीके से छोटा सा फॉर्मूला भी यहाँ पे बन गया, इस सबको आप नोट करते रहिएगा। एक है आपका क्या? कैश सेल प्लस क्या है आपका? क्रेडिट सेल। क्या है आपका? क्रेडिट सेल। अब देखो ज़रा ध्यान से, ठीक उसी प्रकार अगर हम परचेज की बात करें तो परचेज भी दो तरीके से होता है। एक हो गया आपका क्या, एक क्या हो गया आपका, एक क्या हो गया बेटा आपका कैश परचेज, एक हो गया आपका क्या? कैश परचेज, और दूसरा क्या हो गया हमारा बेटा? क्रेडिट परचेज। समझ में आ गया? एक हो गया हमारा कैश परचेज, दूसरा क्या हो गया हमारा क्रेडिट परचेज। अब समझो जरा ध्यान से, इनके बीच में जो रिलेशन हो रहा है, सेलर और परचेजर के बीच में जो रिलेशन हो रहा है, उसी रिलेशन को हम लोग नाम देते हैं ट्रांजैक्शन का नाम देते हैं। यानी रिलेशन Relation between seller and buyer, और ये क्या कहलाएगा आपका? ट्रांजैक्शन कहलाएगा। क्या कहलाएगा भाई आपका? ये ट्रांजैक्शन कहलाएगा। ठीक है, तो ट्रांजैक्शन क्या होता है समझ में आ गया कि भाई सेलर और परचेजर के बीच का जो रिलेशन है वो हमारे लिए क्या कहलाता है? ट्रांजैक्शन कहलाता है। अब इसी ट्रांजैक्शन में अगर मनी का इन्वॉल्वमेंट हो जाए, इसी ट्रांजैक्शन में अगर किसका इन्वॉल्वमेंट हो जाए, मनी का इन्वॉल्वमेंट हो जाए, तो उसी ट्रांजैक्शन को हम लोग नाम देते हैं आपका फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। क्या नाम देते हैं आपका? फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, यानी relation between the seller and purchaser in the terms of the money, in the terms of the money is called the financial transaction. और इसी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को हम Financial Accounting की हेल्प से, इसी ट्रांजैक्शन को हम किसकी हेल्प से बेटा, Financial Accounting की हेल्प से क्या करते हैं, अपने लिए, अपने लिए यूज़ करते हैं, ताकि हमें फ्यूचर में क्या मिल सके, रिजल्ट मिल सके, ताकि फ्यूचर में हमें क्या मिल सके, जो भी हम डिज़ायर चीज़ें चाहते हैं वो हमें क्या हो सके, मिल सके। बातें इतनी समझ में आ गई, ठीक है। तो अब देखो, आपने जो डेफिनेशन पढ़ी थी, आपने जो डेफिनेशन पढ़ी थी वो डेफिनेशन ज़रा एक बार देखिए। इस डेफिनेशन के हिसाब से हम लोगों ने अभी तक क्या-क्या देख लिया। इस डेफिनेशन से हमने क्या समझ लिया, फाइनेंशियल कैरेक्टर क्या होता है ये समझ में आ गया हमको, समझ में आ गया। ट्रांजैक्शंस क्या होते हैं ये भी हमको समझ में आ गया। अब थोड़ा सा इवेंट के बारे में हम लोग देख लेते हैं कि ये इवेंट क्या होता है। देखो, इवेंट का मतलब क्या होता है, घटना। इवेंट का मतलब क्या होता है आपका, घटना। देखिए, इसके लिए यहाँ पे एक छोटा सा, अ, डेफिनेशन लिखा गया है, इस डेफिनेशन को ज़रा देखिए क्या लिखा है। कहता है कि it is the consequence of the company has to undergoes when the number of the monetary transaction is involve, such as purchasing of new, purchasing the new machinery, transportation, machinery, machinery installation on site, etc. देखिए, इवेंट का मतलब क्या होता है कि जब भी, भी आप कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो उस ट्रांजैक्शन के करने की वजह से अगर कोई अन्य ट्रांजैक्शन ऑटोमेटिक अगर आपको करने पे मजबूर कर दिए जाएं, जैसे सपोज करिए कि आपने एक मशीन खरीदी, तो जब मशीन खरीदी है आपने तो देखा जाए तो ये फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है कि नहीं है, लेकिन क्या मशीन बिना इंस्टॉलेशन के चलने लगेगी?
क्या मशीन बिना इंस्टॉलेशन की चलने लगेगी? क्या मशीन बिना ट्रांसपोर्टेशन के आपके गोडाउन पे आ जाएगी? क्या मशीन को बिना सेटअप किए आप उसको अच्छे से चलाने लगोगे? नहीं। तो अगर कोई ट्रांजैक्शन आप कर रहे हैं और उस ट्रांजैक्शन की वजह से कई और ट्रांजैक्शन अगर आपके पास आ जाएं तो वो आपका क्या कहलाता है? इवेंट कहलाता है। वो आपका क्या कहलाता है? इवेंट कहलाता है। पॉइंट क्लियर हो गया। जैसे सपोज करिए कि आप साल के आखिरी में जब आप मशीन चलाते रहेंगे तो साल के आखिरी में डेप्रीसिएशन आपको काटना पड़ेगा ना। और सोचो अगर मशीन ही ना चलाए तो डेप्रीसिएशन कटेगा क्या? सोचो अगर मशीन ना चलाएं तो डेप्रीसिएशन कटेगा क्या? आंसर है नहीं। तो ये जो डेप्रीसिएशन आप काट रहे हो ये भी आपके लिए क्या कहलाएगा? इवेंट कहलाएगा। इतना पॉइंट क्लियर हो गया। यानी इवेंट का मतलब क्या होता है कि जहां पे monetary, number of monetary transaction एक साथ क्या हो जाते हैं, इन्वॉल्व हो जाते हैं। और इसी की वजह से, इवेंट की वजह से अगर उस इवेंट में अगर कुछ पैसे का इफेक्ट दिख रहा है तो वो आपका कहलाएगा इकोनॉमिकल इवेंट। तो आपका क्या कहलाएगा? इकोनॉमिकल इवेंट। आप क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? अब आइए देखते हैं। तो इवेंट भी हम लोगों ने क्या कर लिया, समझ लिया। अब कुछ और चीज़ें देखते हैं। जैसे यहाँ पे ये शब्द लिखा है, रिकॉर्डिंग लिखा है। शब्द क्या लिखा है ज़रा पढ़िए मेरे साथ। रिकॉर्डिंग लिखा है, क्लासिफिकेशन लिखा है, समराइजेशन लिखा है। इसको भी आइए वन बाई वन हम लोग समझ लेते हैं। ठीक है, वन बाई वन इसको हम लोग क्या कर लेते हैं, समझ लेते हैं। तो जब भी, भी आप अकाउंटिंग की बात करते हो, जब भी, भी आप किसकी बात करते हो, अकाउंटिंग की बात करते हो, तो अकाउंटिंग में आपने क्या लिखा, अकाउंटिंग इज द, इसको आप लोग बनाइएगा डायग्राम को, is the art of recording, is the art of recording, is the art of classification, is the art of summarization. अब सवाल ये उठता है कि सर ये जो रिकॉर्डिंग, क्लासिफिकेशन और समराइजेशन शब्द आप इस्तेमाल कर रहे हैं, ये एक्चुअल में हम परफॉर्म कैसे करेंगे? तो देखो, रिकॉर्डिंग जो आप करेंगे अकाउंटिंग में वो थ्रू द जर्नल एंट्री करेंगे। जो हम रिकॉर्डिंग करेंगे कहाँ पे, आपके, अ, Financial Accounting में, वो कैसे करेंगे, थ्रू द जर्नल एंट्री करेंगे। ठीक है, क्लासिफिकेशन की जब आप बात करते हो तो क्लासिफिकेशन आप डील करोगे with the help of the ledger, with the help of the क्या, लेजर। और इन दोनों को ध्यान से सुनिएगा, इन दोनों का एक सब्स्टिट्यूट है जिसका नाम है सब्सिडरी बुक। क्या नाम है भाई? सब्सिडरी बुक नाम है।
ठीक है, मतलब fine accounting, sorry journal entry और लेजर, इनका एक सब्स्टिट्यूट है, वो क्या है आपका? सब्सिडरी बुक है। क्लियर हो गया भैया? अब ध्यान दीजिए, जैसे मैंने आपसे कहा कि रिकॉर्डिंग आप कैसे करोगे, तो आपने कहा कि सर हम रिकॉर्डिंग करेंगे जर्नल एंट्री की सहायता से, लेज़र क्लासिफिकेशन कैसे करेंगे आप लेज़र की सहायता से, और इनका जो सब्स्टिट्यूट है वो क्या कहलाएगा आपका? सब्सिडरी बुक कहलाएगा। अभी वन बाय वन इस पे भी हम चर्चा करेंगे। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं आपके समराइजेशन की। तो समराइजेशन की जब आप बात करते हो तो समराइजेशन जो डील किया जाता है वो तीन एक्टिविटी से डील किया जाता है। कितनी एक्टिविटी से डील किया जाता है? तीन एक्टिविटी से डील किया जाएगा। एक कहलाएगा आपका ट्रायल बैलेंस, एक कहलाएगा आपका क्या? ट्रायल बैलेंस, एक कहलाएगा आपका फाइनल Account, और तीसरा आपका कहलाएगा क्या? बैलेंस शीट। और कमाल की बात मैं आपको बताऊं कि जो आपका आ, क्या कहते हैं आपका फाइनल Account है, ये भी दो भागों में बटा है। एक है आपका क्या? ट्रेडिंग Account, एक क्या है आपका ट्रेडिंग Account, और फिर एक क्या है आपका profit and loss account, profit and loss account. बात इतनी समझ में आ गई आप लोगों को? तो अगर किसी ने पूछा कि ज़रा बताओ डेफिनेशन क्या है, तो डेफिनेशन अगर आप बता रहे हो ना, तो उस डेफिनेशन के हर एक पॉइंट को भी आपको एक्सप्लेनेशन करना होगा। भाई सीधी सी बात है, जब आप एक चीज़ को अच्छी तरीके से समझ लोगे ना, तो आगे चल के आपको जरा सी भी परेशानी नहीं होगी। ठीक है, तो किसी ने कहा कि अकाउंटिंग क्या है, तो आपने सीधा कहा कि it is the art of the recording, classification, summarization of the financial data in the significant manner. अब आप एक एक पॉइंट को आप एक्सप्लेन अगर करने लगे, अगर अच्छे से कर लिए, सीख लिए, तो यकीन मानिए आपने पूरी डेफिनेशन ही नहीं, आपने पूरी अकाउंटिंग को अच्छे से क्या कर लिया है, समझ लिया है। बात क्लियर हो गई? अब ज़रा ध्यान से और देखिए, जब आप यहाँ पे सब्सिडरी बुक की बात करेंगे तो सब्सिडरी बुक के भी आपके आठ पार्ट हैं। कितने पार्ट हैं बेटे? आठ पार्ट हैं। देखो मेरे साथ बोलते रहो, मन में बोलते रहो, ठीक है। मन में बोलने से फ़ायदा ये होगा कि आपको याद होगा, इसीलिए मैं शब्दों को दो बार रिपीट कर देता हूँ, ठीक। तो सब्सिडरी बुक से अगर किसी ने पूछा कि भाई सब्सिडरी बुक कितने तरीके की होती है, तो आपने कहा सर आठ तरीके की होती है। एक होती है हमारी कैश बुक, दूसरी होती है हमारी परचेज बुक।
तीसरी होती है हमारी सेल बुक। तीसरी क्या होती है हमारी? सेल बुक। चौथी होती है हमारी purchase return book, purchase return book. फिर अगली क्या होती है हमारी बेटा? Sale return book. फिर अगली होती है हमारी बिल रिसीबल बुक। देखो बी आर लिख दिया है मैंने, बी आर को क्या कहते हैं? बिल रिसीबल कहते हैं, ठीक है। बिल रिसीबल के बाद अगला है आपका बिल पेबल बुक और फिर लास्ट है आपका जर्नल बुक। लास्ट क्या है हमारा? जर्नल बुक, ठीक है। देखो कितने हो गए, एक बार जोड़ लो, आठ हो गए कि नहीं हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ठीक है। कितने हो गए आपके? आठ। तो सब्सिडरी बुक भी आपकी कितने तरीके की होती है? आठ तरीके की होती है। अब बताइए, आपने रिकॉर्डिंग, क्लासिफिकेशन, समराइजेशन, इसका मतलब समझ लिया कि नहीं समझ लिया? रिकॉर्डिंग को हम हिंदी में कहते हैं लिखना, समराइ क्लासिफिकेशन को हिंदी में कहते हैं वर्गीकरण करना। अच्छा, वर्गीकरण मतलब क्या होता है जानते हैं? वर्गीकरण मतलब एक जैसे नेचर वाले ट्रांजैक्शन को एक जगह पे रखना। जैसे अगर कोई सेल है तो वो किधर भेजोगे? सेल बुक में भेज दीजिए। अगर कोई परचेज है तो किसमें भेज दीजिए? परचेज में भेज दीजिए। अगर कोई कैश का रिसीवल है या कैश का पेमेंट है तो किसमें भेज दीजिए? कैश बुक में भेज दीजिए। अगर कोई बी आर आ रहा है किसमें भेज दीजिए? बिल रिसीवल बुक में भेज दीजिए। इतनी बातें समझ में हो रही कि नहीं आ रही हैं? तो भाई सीधी सी बात है, क्लासिफिकेशन का मतलब क्या होता है कि एक जैसे नेचर वाले को एक जैसे क्लास में आपको क्या कर देना है, भेज देना है। जैसे सपोज करिए कि मान लीजिए ये आपकी स्कूल की फील्ड है, अब यहाँ पे ये छोटे मोटे लंबे चौड़े बच्चे भी खड़े हैं। अगर मैं आपसे कहूँ कि ज़रा बताओ वो जो दूसरी लाइन में लड़का खड़ा है वो किस क्लास का है, क्या आप बता पाएंगे? नहीं बता पाएंगे। लेकिन अभी जैसे ही प्रेयर ख़त्म होगी, पाँच वाली क्लास वाला बच्चा किस में चला जाएगा? पाँच में। आठ वाली बच्चा आठ में चला गया, दस वाली वाला दस में चला जाएगा, बारह वाला बारह में चला जाएगा। यानी जब वो ग्रुप में खड़े थे तो वो हो गए, रिकॉर्डिंग हो गई। तो आपकी क्या हो गई? रिकॉर्डिंग हो गई। और जैसे ही वो अपनी अपनी क्लास में गए वो क्या हो गया? क्लासीफाई हो गया कि नहीं हो गया?
क्या हो गया, क्लासिफिकेशन हो गया कि नहीं हो गया? ठीक है, तो, अ, आई होप आपको अब अकाउंटिंग की डेफिनेशन में कोई समस्या नहीं होगी। एक बार फिर से हम आपकी डेफिनेशन को देख लेते हैं। तो accounting is the art of the recording, classification, summarization in the significant manner in the terms of the money, transactions and event which are at, uh, which are a part at least the financial character. Financial character मतलब वही मनी वाला। And interpreting the result. Interpreting the result का मतलब क्या होता है? देखो, इंटरप्रिटेनिंग का मतलब होता है बेटा कि जो आपने रिजल्ट निकाला है, जो आपने क्या किया है, रिजल्ट निकाला। अब आप कहोगे सर रिजल्ट कैसे निकलेगा? क्यों नहीं, आपने Financial Accounting में ट्रायल बैलेंस बनाया होगा, समराइजेशन करके आए हो ना, आपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया होगा, आपने बैलेंस शीट बनाई होगी, तो आपको पता चल जाएगा ना कि जैसे देखो <clears throat> जब आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाए, जब आप क्या बनाए, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाए, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से क्या आपको नेट रिजल्ट पता चला होगा कि नहीं पता चलेगा कि आपको प्रॉफिट आ रहा है कि लॉस आ रहा है? बताइए ज़रा भाई। अ, प्रॉफिट एंड लॉस से आपको नेट रिजल्ट पता चलेगा। जब आप बैलेंस शीट की बात करोगे तो बैलेंस शीट से आपका क्या पता चलेगा, नेट पोजीशन पता चलेगी। क्या पता चलेगी? नेट पोजीशन। आपसे एक नंबर का सवाल यहाँ पे पूछा जाएगा या पूछा जा सकता है कि ज़रा बताओ नेट पोजीशन हम कैसे पता करेंगे। आप आंसर दीजिए बैलेंस शीट से। आपसे सवाल पूछा जाएगा नेट रिजल्ट हम कैसे पता करेंगे, आप आंसर दे दीजिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो जब आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से या बैलेंस शीट से नेट पोजीशन या नेट रिजल्ट पता कर चुके हैं, तभी तो आप ये पता कर सकेंगे ना कि आपका जो बिजनेस है वो प्रॉफिट मोटिव में है, प्रॉफिट वे में चल रहा है या लॉस वे में चल रहा है। क्या आप इसे पता कर पाएँगे कि नहीं पता कर पाएँगे? पूछिए ज़रा भाई, एक बिजनेस की ग्रोथ हो रही है ये कैसे पता चलेगा? जब आप प्रॉफिट एंड लॉस पता कर लेंगे, जब आप बैलेंस शीट से फाइनेंशियल पोजीशन पता कर लेंगे, तभी तो आपको ये पता चल सकेगा ना कि आपका बिजनेस अच्छी पोजीशन में है या खराब पोजीशन में है। तो इंटरप्रिटेशन का मतलब यही होता है पता करना कि आपकी पोजीशन कैसी है। क्लियर हो गया बेटा, समझ में आ गया? तो ये आपकी डेफिनेशन है। आई होप आप लोगों को वन बाय वन ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। ठीक है, तो इस डेफिनेशन को आपको क्या कर लेना है, लिख लेना है। अब आप कहोगे कि सर ये वाली डेफिनेशन भी बता दीजिए। देखो, चाहे ये वाली डेफिनेशन लिख लो, चाहे ये वाली डेफिनेशन लिख लो, क्योंकि ये वाली डेफिनेशन अगर लिखोगे ना तो इससे एक फ़ायदा होगा, इससे आपका डेफिनेशन के साथ साथ आपको Feature of Accounting भी तैयार हो जाएगा। अब आप कहोगे कि सर क्या बात कर रहे हो, Feature of Accounting भी तैयार हो जाएगा? मैं कहूँगा हाँ, चलो चेक कर लो। Feature of Accounting पहला देखो, पहला क्या, तीसरा देखो, पहला छोड़कर।
तीसरा देखो recording of the transaction, recording of the क्या, ट्रांजेक्शन। फिर अगला देखो क्लासिफिकेशन ऑफ द क्या, ट्रांजेक्शन। फिर अगला क्या है, समराइजेशन ऑफ क्या, ट्रांजेक्शन। देखो तीन फीचर तैयार हो गए कि नहीं तैयार हो गए, ठीक है। देखो इंटरप्रेटेनिंग भी आ गया, आ गया कि नहीं आ गया, ठीक है। चलो अभी इसको हम बाद में देखेंगे, फिलहाल उस डेफिनेशन को सब लोगों ने नोट कर लिया है ना, इसको ही याद कर लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें और आपको याद रखनी है। देखिए यहाँ पे एक शब्द लिखा है, कहता है identification, measurement, recording and communication. Identification का मतलब क्या होता है, देखो जरा सभी लोग एक काम करो, हेडिंग डालो अकाउंटिंग साइकिल। हेडिंग डालिए सभी लोग अकाउंटिंग साइकिल। हेडिंग क्या आप लोगों ने डाला, अकाउंटिंग साइकिल। तो अकाउंटिंग साइकिल की जो हमारी बात होती है, सबसे पहले शुरुआत होती है किससे, आइडेंटिफिकेशन से होती है। आइडेंटिफिकेशन ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। देखो एक चीज़ जानो बेटा, क्लास एक चीज़ समझो, आपके सामने एज अ अकाउंटेंट कई सारे ट्रांजैक्शन होंगे। एज अ अकाउंटेंट भाई आप लोग Financial Accounting पढ़ रहे हैं तो आगे चल के आप अकाउंटेंट ही तो बनेंगे। भाई आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के, मान लीजिए आप अकाउंटेंट नहीं बन रहे हैं, लेकिन अकाउंटेंट की तरह थोड़ा सोचो तो एक बार। देखो Financial Accounting पढ़ने में मज़ा तब आएगा जब आप अपने आप को अकाउंटेंट बन के सोचेंगे। आप कौन हैं? अगर मैं आपसे पूछूं सवाल तो आपके मन में क्या आना चाहिए कि आप कौन हैं? आप अपना नाम मत बताइए, आप ये मत बताइए कि आप हिंदू हैं या क्या हैं या क्या हैं, आप ये बताइए sir I am accountant, I am a accountant. जब आप अकाउंटेंट हैं तो अकाउंटेंट की तरह सोचिए, आपके सामने कई सारे ट्रांजैक्शन रहेंगे, जिस जो कि दो, आप उसको दो भागों में बांटिए, एक फाइनेंशियल और दूसरा क्या, नॉन फाइनेंशियल। फाइनेंशियल का मतलब जिसमें पैसे का मूवमेंट हो, चाहे पैसा आज मिले चाहे पैसा बाद में मिले। अब आप कहोगे सर पैसा बाद में कैसे मिलेगा, क्यों नहीं? अभी आपने देखा था एक फॉर्मूला आप लोगों ने लिखा था कि मैंने पूछा था कि भाई सेल कितने तरीके की होती है, तो आपने वो फॉर्मूला भी तो लिखा, कैश सेल और क्रेडिट सेल। तो क्रेडिट सेल मतलब पैसा बाद में मिलेगा ना, क्रेडिट सेल मतलब क्या, पैसा बाद में मिलेगा। आपने, मैंने पूछा परचेज कितने तरीके के था, आपने कहा दो, एक हो गया क्या, एक हो गया क्या कैश परचेज और दूसरा क्या हो गया क्रेडिट परचेज, यानी पैसा आप बाद में दोगे ना।
पैसा अभी नहीं दे रहे हो, बाद में दोगे। तो पैसा जहाँ पे इन्वॉल्व है वही हो गया फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, और जहाँ पे पैसा इन्वॉल्व नहीं है वो हो गया नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। तो एक अकाउंटेंट सबसे पहले क्या करेगा, आइडेंटिफाई करेगा कि ये फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है या फिर ये क्या है, नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है। सर हमने फाइनेंशियल पता कर लिया, फिर क्या करें, फिर क्या करें, फिर कुछ ना करो, फिर आप अकाउंटिंग में चले आओ। अकाउंटिंग की पहली कहानी क्या है, कहता है रिकॉर्डिंग। अकाउंटिंग की पहली कहानी क्या है आपकी, रिकॉर्डिंग। रिकॉर्डिंग कैसे करते हैं ये भी आप, आपने अभी अभी पढ़ लिया। हाँ भाई, अकाउंटिंग कैसे करते हैं सर, जर्नल एंट्री की सहायता से। फिर अगला क्या करें सर, रिकॉर्डिंग भी कर लिया हमने, फिर क्या करें सर, देखो रिकॉर्डिंग के बाद अगली कहानी क्या है बेटा, क्लासिफिकेशन। अगली कहानी क्या है आपकी, क्लासिफिकेशन। सर क्लासिफिकेशन के बाद फिर क्या है बताओ, क्लासिफिकेशन के बाद क्या है, समराइजेशन। ठीक है, समराइजेशन। अच्छा, समराइजेशन के बाद अगली कहानी क्या है, समराइजेशन के बाद क्या है, एनालाइजिंग। एनालाइजिंग, और एनालाइजिंग के बाद क्या है, इंटरप्रेटेनिंग। इंटरप्रेटेनिंग, और इंटरप्रेटेनिंग के बाद अगला क्या है हमारा, लास्ट है कम्युनिकेशन। लास्ट क्या है हमारा, कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन, ठीक है भैया। और ये हो गया आपका अकाउंटिंग साइकिल कंप्लीट। इसी को हम लोग क्या नाम देते हैं आपका, अकाउंटिंग साइकिल। आई होप ये साइकिल आप लोगों ने बना ली है। अब देखो इसी साइकिल को थोड़ा सा और सजा दिया जाए। क्या बात कर रहे हो सर, ड्राइंग थोड़ो ना करनी है। अरे यार ड्राइंग नहीं करनी है पता है मुझे, लेकिन जब आप देखो कॉपी इस तरीके से बनाओ ना, कॉपी जब एक बार खुले आपको देख के लग जाए कि वाह वाह मज़ा आ गया, ऐसी कॉपी बनाओ। जब आप कॉपी बनाएंगे अच्छे से ना, तो चीज़ें भी आपको अच्छे से समझ में भी आएंगी, कॉपी खोलने का मन भी करेगा। और जब आप कॉपी मान लीजिए कोई दूसरा आपका स्टूडेंट देख ले रहा है उस कॉपी को, यकीन मानना वो आपकी कॉपी को तुरंत मांगेगा, कहेगा यार हमको भी दे दो एक मिनट के लिए। तुम मुस्कुराते हुए जो मन कहे वो करना, देना हो तो देना, ना देना हो तो ना देना, ठीक है। <clears throat> चलो आओ देखो, तो रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे, जर्नल एंट्री, इसको भी थोड़ा सा सजा दो फिर से, जर्नल एंट्री, क्लासिफिकेशन लेजर, और इन दोनों के बीच में कौन आएगा, सब्सिडरी बुक, ठीक। समराइजेशन कैसे होगा, trial balance, trial balance, trial balance के बाद देखो अब तो आपको खुद याद आने लगा ना, ट्रायल बैलेंस के बाद हम लोग क्या इस्तेमाल करेंगे, फाइनल अकाउंट। फिर क्या याद क्या, बैलेंस शीट। अब एक चीज़ और बताऊं मैं आपको कमाल की बात, देखो ये जो तीन चीज़ें आपने पढ़ी है ना, यही तीन चीज़ें आपकी Financial Accounting है, यही तीन चीज़ें आपकी Financial Accounting है। सर ये सब क्या है फिर बेटा, ये मैनेजमेंट अकाउंटिंग है, ये आपकी क्या कहलाएगी, मैनेजमेंट अकाउंटिंग, ठीक है। इसको हम लोग मैनेजमेंट अकाउंटिंग में पढ़ेंगे, ठीक है। एनालिसिस, एनालिसिस का मतलब क्या होता है, विश्लेषण करना। इंटरप्रिटेशन मतलब रिजल्ट जो है उस पर विचार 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 विमर्श करना। और फिर लास्ट क्या है आपका, कम्युनिकेशन करना। ये कम्युनिकेशन मैं आपको समझा देता हूँ क्योंकि कम्युनिकेशन में कई बार सवाल पूछे जाते हैं। तो देखो जब आप कम्युनिकेशन की बात करते हो, जब आप किसकी बात करते हो, कम्युनिकेशन की बात करते हो, तो कम्युनिकेशन दो लोगों से किया जाता है। कम्युनिकेशन कितने, ओके, हाँ? एक नया पेन ले लेता हूँ ना, कौन सा, ये वाला हरियर का ले लेता हूँ, नहीं नीला का, नीला का ठीक है। देखिए कम्युनिकेशन की जब आप बात करते हो बेटा, तो कम्युनिकेशन दो लोगों के बीच में किया जाता है। कम्युनिकेशन का मतलब होता है शेयर द डाटा, आप ऐसे समझो। कम्युनिकेशन का मतलब क्या होता है, शेयर द डाटा। अब डाटा कौन सा, ये जो डाटा आप बना के आ रहे हैं, ये जो आप डाटा बना रहे हैं ना, trial balance, trading account, final account, यही तो आपका क्या है, डाटा ही तो है। तो ये डाटा दो लोगों को शेयर किया जाता है, एक जिन्हें कहा जाता है एक्सटर्नल और दूसरा जिन्हें कहा जाता है आपका क्या, इंटरनल। एक्सटर्नल का मतलब ऐसे लोग जो बाहरी होते हैं, पर बाहरी लोगों के साथ हम डाटा क्यों शेयर करेंगे। अच्छा एक बात बताओ, मान लीजिए आपको नौकरी लग गई, तो घर वालों को तो बताओगे बताओगे, बगलिया में पड़ोसी को बताओगे कि नहीं बताओगे?
बताओगे ना? वही तो हो गए एक्सटर्नल। मान लीजिए आपके घर में शादी शादी है तो घर वालों को बताओगे, बाहर वालों को भी तो बताओगे कि नहीं बताओगे? ऑब्वियसली बताएंगे, ठीक है। तो एक्सटर्नल का मतलब क्या होता है? बाहर के लोग। अब बाहर के लोग में कौन आ जाएंगे? सबसे पहले गवर्नमेंट आ जाएगा, फिर क्या आ जाएगा? टैक्स अथॉरिटी आ जाएगा, फिर क्या आ जाएगा आपका? सप्लायर आ जाएगा, जो आपको सामान सप्लाई कर रहा है। फिर क्या आ जाएगा? <clears throat> क्रेडिटर आ जाएगा, जिससे आपने सामान उधार में खरीदा है, ठीक है। तो ये सारे के सारे आपके क्या हैं? एक्सटर्नल हैं। एक और कस्टमर भी है, ठीक है, कस्टमर भी है। अच्छा, इंटरनल में क्या है? इंटरनल में आपके ओनर आ जाएंगे बेटा। कौन आ जाएंगे? ओनर आ जाएंगे। और ओनर के बाद फिर अगले कौन आ जाएंगे आपके? एम्प्लॉई आ जाएंगे। कौन आ जाएंगे बेटा? एम्प्लॉई। और एम्प्लॉई की फिर तीन कैटेगरी, कौन सी? टॉप लेवल वाले, मिडिल लेवल वाले, और फिर आपके कौन से? लो लेवल वाले। कौन से वाले? लो लेवल वाले। ये तीनों आ जाएंगे। ओनर मतलब एम्प्लॉयर, और बाकी बचा कौन आपका? एम्प्लॉई। जैसे टॉप लेवल में आपके कौन से हो जाएंगे? जैसे सीईओ हो गए या डायरेक्टर हो गए, ठीक है। तो ये आपके क्या हो जाएंगे? टॉप लेवल में हो जाएंगे। मिडिल लेवल में आपके क्या हो जाएंगे बेटा? मैनेजर हो जाएंगे, सुपरवाइज़र हो जाएंगे, ठीक है। कौन हो जाएंगे? सुपरवाइज़र हो जाएंगे। और लो लेवल, लो लेवल में जो फैक्ट्री वर्कर हैं ये सारे हो जाएंगे। पॉइंट क्लियर हो गया। तो इनके साथ भी आप डाटा क्या कर सकते हो? शेयर कर सकते हो, जो डाटा आपने क्या किया है, डिज़ाइन किया है। देखो कितना रंग बिरंगीन डायग्राम बन गया है आप लोगों का। भाई मेरा तो रंग बिरंगीन हो गया है, आपका पता नहीं मुझे, आपका मुझे नहीं पता। आप लोग, हाँ, हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छा बनाएंगे। लाइए दिखे ज़रा, देखिए ज़रा, देखिए सामने दिखाइए भाई, हम दिखा दें बिल्कुल। देखिए स्क्रीन पे देख लीजिए, कोई बात नहीं, अब दिखेगा। चलिए बढ़िया है। देखो इस तरीके से आप डायग्राम बनाएंगे ना, यकीन मानिए बेटा आपको पढ़ने का भी मन करेगा इस तरीके से जब आप बनाएंगे तो, ठीक है। वैसे ये नोट्स बनाई है प्रियांशु ने, और बढ़िया बेटा। तो इतनी बातें समझ में आ गई आप लोगों को। चलिए फिर आगे चलते हैं, आइए आगे चलते हैं। <clears throat> तो अब देखिए आपको ये एनालिसिस, इंटरप्रिटेशन, कम्युनिकेशन, देखो ये तीन चीज़ें समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ये तीन चीज़ें समझ में आ गई। एक बार आइए फिर से इसको हम लोग क्या कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं। <clears throat> तो अकाउंटिंग साइकिल लिखकर आप लोगों ने डायग्राम बना दिया था, identification, measurement, recording and communication. ठीक, अब थोड़ा सा और बात कर लेते हैं। फिर कहता है ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है? देखिए ऑर्गेनाइजेशन का मतलब होता है size of the business. Organisation का मतलब क्या होता है बेटा आपका? साइज ऑफ द बिजनेस। ठीक है, जब भी, भी आप ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं, हेडिंग डालिए ऑर्गेनाइजेशन, हेडिंग डालिए ऑर्गेनाइजेशन। जब भी, भी आप ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं तो ऑर्गेनाइजेशन आपका दो कैटेगरी का होता है। कितनी कैटेगरी का होता है? दो कैटेगरी का होता है। एक होता है आपका प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन, एक होता है आपका क्या? प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन, और दूसरा होता है आपका क्या? Non profit making organisation, non profit making organisation. ठीक है, प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन आपका दो कैटेगरी का होता है। एक होता है आपका मैन्युफैक्चरिंग और एक होता है आपका क्या? ट्रेडिंग। एक होता है आपका क्या? मैन्युफैक्चरिंग, और फिर एक क्या होता है आपका? ट्रेडिंग। और ये दोनों मिलकर तीन तरीके से काम करते हैं। ये दोनों मिलकर कितने तरीके से काम करते हैं? तीन तरीके से काम करते हैं। और ये तीन तरीका इनके साइज ऑफ एक्टिविटी पर डिपेंड करता है। इस पे डिपेंड करता है आपका, बोलिए मेरे साथ, साइज ऑफ एक्टिविटी पे डिपेंड करता है। और साइज ऑफ एक्टिविटी का मतलब क्या है? अगर छोटा ऑर्गेनाइजेशन है तो उसे हम नाम देते हैं सोल प्रोपराइटर का। उसे हम क्या नाम देते हैं आपका? सोल प्रोपराइटर, जिसे हम नाम, जिसे हिंदी में कहा जाता है एकल व्यापारी। जिसे क्या कहा जाता है आपका? एकल व्यापारी। और सोल प्रोपराइटर के बाद, सोल प्रोपराइटर के बाद अगला क्या है आपका? पार्टनरशिप। अगला क्या है आपका? पार्टनरशिप। और फिर लास्ट क्या है आपका? क्या? कंपनी। ठीक है भैया, तो अगर किसी ने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात किया, जैसे सपोज करिए, मान लीजिए आप गए कॉलेज में, आपके टीचर ने पूछा कि व्हाट इज़ द ऑर्गेनाइजेशन, अब बोलना कि sir collection of the person is called the organisation, they are collected for a same desire. एक निश्चित उद्देश्य के लिए ये लोग मिलते हैं और इनका उद्देश्य क्या है, या तो प्रॉफिट या तो नॉन प्रॉफिट। और अगर प्रॉफिट है तो sir organisation are classified in a two portion, one is the manufacturing, second one is the trading. और फिर ये मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग फिर दो तीन भागों में काम करते हैं उनके एक्टिविटी के आधार पर। छोटा तो सोल प्रोपराइटर, फिर बड़ा पार्टनरशिप, फिर उससे बड़ा क्या आपका कंपनी। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा? पॉइंट क्लियर हो गया। चलिए <clears throat> अब फिर लौट आइए उसी डेफिनेशन पे जिस डेफिनेशन से हम इस ऑर्गेनाइजेशन को समझ रहे थे। तो मैंने आपसे क्या कहा कि ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है? Organisation it's refer to the size of the activity and level of the business operation. Point clear हो गया बेटा। अब फिर उसके बाद अगला देखेंगे interested user of the information. तो इंटरेस्टेड यूज़र, यूज़र के बारे में हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं कि नहीं बता चुके हैं? भाई दो तरीके के यूज़र होते हैं, एक इंटरनल और दूसरे हमारे कौन से होते हैं, एक्सटर्नल। कहता है it is the about the communication important the financial information to the customer according to which they will make the correct decision. ठीक है, चलिए बातें समझ में आ गई। अब फिर अगला हेडिंग डालिए बेटा, फंडामेंटल ऑफ द अकाउंटिंग, क्योंकि ये जो तीन पोर्शन हैं ये तीन पोर्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हेडिंग डालिए फंडामेंटल ऑफ अकाउंटिंग। अब यहाँ पर आपको तीन चीज़ें देखनी है। आप इसको फंडामेंटल ऑफ अकाउंटिंग के साथ साथ एक शब्द और लिख लीजिएगा, अकाउंटिंग इक्वेशन। यहाँ पे हम आपको इसके बारे में भी समझाएँगे कि अकाउंटिंग इक्वेशन है क्या। देखो बोर तो नहीं हो रहे हो ना आप लोग क्लास में? अभी बोर तो नहीं हो रहे हो ना? चलो बोर भी मत होइएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। फंडामेंटल ऑफ अकाउंटिंग देखिए, पहला है आपका एसेट्स, दूसरा है लाइबिलिटी और तीसरा क्या है ओनर इक्विटी। और आपको मैं बताऊं इन तीनों को, इन ये तीनों आपके दिखाए जाते हैं कहाँ, बैलेंस शीट में। अक्सर बच्चे कहते हैं कि सर हमारी बैलेंस शीट मैच नहीं होती। इसलिए मैच नहीं होती क्योंकि वो इस फंडामेंटल के कॉन्सेप्ट को नहीं समझते, वो इस पोर्शन को ही नहीं समझते। तो जब नहीं समझोगे तो आपका आंसर कैसे आएगा। पहला है आपका एसेट्स। क्या होती है जो बिजनेस के लिए, ध्यान से सुनिएगा, एसेट्स की दो विशेषताएँ आपको बताता हूं मैं, इससे आपको पता चल जाएगा कि ये एसेट्स है या नहीं है। एसेट्स पहला जिसे आप क्या करते हो, यूज करते हो। पहला है जिसे आप क्या करते हो, यूज करते हो। और दूसरी विशेषता कन्वर्टेड या कन्वर्ट इनटू कैश।
कन्वर्ट इनटू कैश। कोई भी ट्रांजैक्शन, किसी भी ट्रांजैक्शन के अगर किसी भी ट्रांजैक्शन में ये दो चीज़ें आपको मिल जाएं, पहला क्या है, यूज़। यूज़ मतलब या हम ही इस्तेमाल कर रहे हैं, बिजनेस है ना, हम हम बिजनेस हैं तो बिजनेस क्या कर रहा है, यूज़ कर रहा है, और या फिर उसे कन्वर्ट इनटू द कैश। जैसे सपोज करिए मेरे पास ये क्या है, मोबाइल है, मेरे पास क्या है, ये मोबाइल है। अब इस मोबाइल को मैं क्या करूँगा, यूज़ ही तो करूँगा, है ना। तो ये मेरे लिए क्या बन गई, एसेट्स बन गई कि नहीं बन गई? ये मेरे लिए क्या बन गई, एसेट्स बन गई। ये मेरे पास टीवी का रिमोट है, इसको क्या करूँगा, यूज़ करूँगा या कैश में कन्वर्ट करूँगा? पर्सनल है ना, मान लीजिए मैं बिजनेस हूँ, एक मिनट के लिए मान लीजिए, तो बताइए मैं क्या करूँगा, इसको यूज़ ही तो करूँगा, इसे क्या करूँगा, यूज़ करूँगा। लेकिन सपोज करो कि मेरे पास ये कागज़ की नोट है, है तो कागज़ की नोट ही ना, अब इसको मैं क्या करूँगा, इससे क्या करूँगा, ऐसे पकड़ के पसीना वसीना पोंछूंगा या इसको दीवा, या इसको दीवार में इसे लगवाऊंगा, क्या करूँगा? Convert into the cash. Convert into the cash का मतलब इसकी वजह से मैं कोई भी सामान बड़ी ही आसानी से खरीद सकता हूँ, बड़ी ही आसानी से मैं इस सामान, इससे क्या कर सकता हूँ, कोई भी सामान खरीद सकता हूँ। तो आप ये देखिए कि जब पहला क्या है, यूज़ करना, और दूसरा क्या है आपका, कन्वर्ट इनटू द कैश। जैसे सपोज करिए कि मैं एक बिल्डर हूँ, मान लीजिए एक मिनट के लिए मैं क्या हूँ, बिल्डर हूँ। तो मेरा काम क्या है, घर बनाना। घर बना के उस घर को बेच देना, घर बना के उस घर को क्या कर देना, बेच देना। मान लीजिए मैंने पचास घर बनाए, तो क्या मैं पचासों घर को यूज़ करूंगा कि, कि इसी एक घर को यूज़ करूंगा? एक घर को, और बाकी बचे घर को क्या कर दूंगा, बेच दूंगा। यानी वो भी तो मेरी क्या बन गई, एसेट्स बन गई कि नहीं बन गई? बात समझ में आ गई? तो एसेट्स का मतलब क्या होता है, या तो जिसे आप यूज़ करिए या तो जिसे आप क्या कर दीजिए, कैश में कन्वर्ट कर दीजिए। पॉइंट क्लियर हो गया। अब थोड़ा सा लाइबिलिटी के बारे में देख लेते हैं। हाँ, यूज लिख लीजिएगा। अब देखो लाइबिलिटी का मतलब क्या होता है, समझो ध्यान से। लाइबिलिटी का मतलब होता है पेमेंट। पेमेंट या पेमेंट क्या, आप इसे लिख लीजिए ऑब्लिगेशन। क्या लिखेंगे बेटा, फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन। अब आप कहोगे सर ऑब्लिगेशन क्या होता है? देखिए जिसे हिंदी में कहते हैं दायित्व। दायित्व को भुगतान करना पड़ता है। दायित्व को क्या करना पड़ता है, भुगतान करना पड़ता है। भाई मैं एक बैंक से गया, मैंने एक बैंक से लोन ले लिया, मैंने कहा भाई एक लाख का लोन दे दो। अब बैंक ने मुझको एक लाख का लोन दे दिया, तो बाद में क्या मैं उस लोन का भुगतान करूंगा कि नहीं करूंगा? बिल्कुल करेंगे। तो ये है मेरा फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन, यानी जिसका हमें पेमेंट करना पड़े फ्यूचर में, ऑब्लिगेशन।
बेटा ये जी होगा, G A C T I O N, जिसका हमें क्या करना बेटे, पेमेंट करना पड़े। और पेमेंट कब करना पड़े, फ्यूचर में। तो वो हमारे लिए क्या कहलाएगा, हमारी लाइबिलिटी कहलाएगी। पहले पेमेंट कर दिए तो वो आपकी एसेट्स बन जाएगी, तो ना बाद में पेमेंट करोगे तो लाइबिलिटी बनेगी, पहले पेमेंट करोगे एसेट्स बनेगी। अब आप कहोगे सर ऐसे कैसे? जैसे सपोज करो कि आपके घर शादी है, आप गए एक खाना बनाने वाले के पास, आपने उसको, उसने कहा भैया शादी है और शादी हमारी चौदह फरवरी को है, ठीक है, वैसे ये मेरी शादी इसी डेट पे थी, ठीक है, तो चौदह फरवरी को मेरी शादी थी, ठीक है, हो चुकी है। हाँ, ऐसा ना हो कि आप लोग चौदह फरवरी को मुझे मैसेज करो सर शादी में आना है, पार्टी है, हो चुकी है शादी। तो आ, मैंने कहा, मान लीजिए मैंने खाना बनाने का, खाना बनाने वाले के पास मैं गया, मैंने कहा भैया चौदह फरवरी को शादी है और खाना बनाना है दो सौ लोगों का। उसने कहा ठीक है, कुछ नहीं मालिक, बीस हज़ार रुपया खर्चा आएगा। मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं, ये लो पाँच हज़ार रुपया, ये लो पाँच हज़ार रुपया क्या एडवांस। तो ये जो पाँच हज़ार एडवांस मैंने दे दिया, सोचो एक मिनट के लिए, क्या ये आपकी लाइबिलिटी है या फिर ये आपकी एसेट्स है? क्या ये आपकी एसेट्स है या क्या है आपकी लाइबिलिटी? सोचिए ज़रा एक बार। बेटा ये आपकी एसेट्स है। कोई भी चीज़ अगर आप पहले ही पे कर देते हैं वो आपकी एसेट्स हो जाती। क्यों? क्योंकि आप उस पाँच हज़ार के बदले आप उसको क्या करोगे, बुला लोगे, आओ मेरा काम करो, वो मेरी क्या है, एसेट्स है। अब सोचो पाँच हज़ार के बाद ये आया मेरे यहाँ काम किया, ये आया और इसने मेरे यहाँ क्या किया, काम किया, और काम जब इसने किया अभी भी कितना बाकी है, मैंने कहा चार दिन बाद लेना। अब बताइए क्या ये मेरी लाइबिलिटी है कि नहीं है? ये मेरी क्या है, लाइबिलिटी है। पॉइंट क्लियर हो गया। तो एक चीज़ को आपको समझना पड़ेगा कि एसेट्स और लाइबिलिटी में एक ही चीज़ का अंतर होता है, और वो अंतर यही होता है कि एसेट्स आप यूज़ करते हैं और लाइबिलिटी आपको पे करना पड़ता है। ये आपको दिमाग में रखना है। और ओनर कैपिटल क्या होती है भैया? ओनर कैपिटल मतलब ऐसी कैपिटल जो कि ओन, ऐसा अमाउंट जो कि ओनर के द्वारा बिजनेस में लगाया जाए, ऐसा अमाउंट जो कि ओनर के द्वारा क्या किया जाए, लगवाया जाए, वो आपका क्या कहलाएगा, ओनर कैपिटल कहलाएगा।
ध्यान देंगे तो मैंने क्या कहा कि ओनर क्या है, ओनर कैपिटल क्या है, जो कि ओनर के द्वारा क्या किया जाए, आपका इन्वेस्ट किया जाए बिजनेस में, वही आपका ओनर कैपिटल कहलाता है। अब ओनर तीन तरीके से बिजनेस में आपका इन्वेस्टमेंट करता है, या तो वो कैश लेकर आएगा, या तो वो काइंड लेकर आएगा, या तो वो फिर क्या लेकर आएगा, गुड्स लेकर आएगा। इन तीनों को जैसे ही हम जोड़ेंगे हमारा क्या निकल के आ जाएगा, कैपिटल निकल के आ जाएगा। क्या निकल के आ जाएगा बेटा, कैपिटल निकल के आ जाएगा। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? यानी amount invested by the owner is called the capital. पहला क्या है, कैश मतलब नगद, काइंड यानी सामान, और गुड्स यानी, अरे ये गुड्स के जगह बेटा एसेट्स लिख लीजिएगा, एसेट्स, एसेट्स, ठीक है, हाँ, amount invested by the owner is called the capital. ठीक है, चलो तो, अ, फिलहाल ये डेफिनेशन पढ़ लेते हैं और आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। एसेट्स क्या होती है एक बार पढ़ लीजिए जल्दी से। कहता है कि economical value, economical value of the item which is the posed by enterprises it's refer to the assets. Point clear हो गया। और यहाँ पे देखिए एक लाइन लिखी भी है, एक लाइन यहाँ पे लिखी भी है, assets are those terms which can transformed into the cash और generated income for the enterprises shortly. Complete discussion करेंगे कहाँ पे, जर्नल एंट्री वाले चैप्टर में। लाइबिलिटी क्या होती है? Liability the value of obligation of डेप्ट payable by the enterprises to the other establishment और अ individual, it's referred to the liability. इसके बारे में भी कंप्लीट डिस्कशन कहाँ करेंगे, जर्नल एंट्री वाले चैप्टर में। ओनर इक्विटी क्या होती है? Owner equity the amount invested by the capital, uh, sorry owner is called the owner equity. अब यहाँ पर एक छोटा सा फॉर्मूला आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है, एक फॉर्मूला लिख लीजिएगा स्टार देके, assets is equal to capital plus liability. ये है आपका फंडामेंटल कॉन्सेप्ट का एक formula, assets is equal to capital plus liability. अच्छा एक बात बताइए, अगर किसी ने पूछा कि ज़रा बताओ कैपिटल कैसे निकालते हैं, तो क्या फॉर्मूला होगा आपका?
एसेट्स माइनस लाइबिलिटी, ये आपका फॉर्मूला होगा, ना कि लाइबिलिटी माइनस एसेट्स होगा, क्योंकि एसेट्स का वैल्यू ज़्यादा ही रहेगा यहाँ पे। अच्छा, किसी ने पूछा ज़रा बताओ लाइबिलिटी का भी फॉर्मूला बता दो यार। लाइबिलिटी का फॉर्मूला क्या होगा आपका? Assets minus capital, assets minus capital. Point clear हो गया बेटा? चलिए फिर तो आज के लिए फ़िलहाल इतनी ही बातों पर हम अपनी क्लास को क्या करते हैं, समाप्त करते हैं। आप लोगों ने अच्छा साथ दिया, आप लोगों ने पढ़ाई की, बहुत अच्छा लगा मुझे। बस आपको एक काम और करना है कि आपको रेगुलर क्लास अटेंड करनी है। आप अकाउंटिंग गुरु इंस्टीट्यूट में आकर अपनी face, face to face class को भी ज्वाइन कर सकते हैं। जो ज्वाइन करने का जो टाइम है, देखिए नंबर आपका स्क्रीन पे चल रहा है, इस नंबर पे आप हमें कॉल करके बाकी डिटेल को ले सकते हैं। Financial Accounting के साथ साथ अन्य क्लासेस भी यहाँ पे चलती है। bcom की क्लासेस हुई, सी ए, सी एस या सी डब्ल्यू ए की क्लासेस हुई, या फिर हमारी क्लास 11, क्लास 12 की क्लासेस हुई, इन सब के बारे में आप हमसे इस नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं। ठीक है, बाकी क्लास कैसी लगी इसके बारे में ज़रूर आप लोग अपना फीडबैक दीजिए। फीडबैक देने के लिए कमेंट बॉक्स खाली है, उस कमेंट बॉक्स में जो भी आपका मन करे वहाँ पे आप अपना टाइप करिए, लेकिन ज़रूर मैसेज करिए, ज़रूर बताइए कि आपको क्लास कैसी लगी, ताकि हम आपके कमेंट की वजह से इम्प्रूवमेंट और अच्छे से कर सकें। आप सभी अपना बहुत ख्याल रखिए, मिलेंगे कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भोलेनाथ।